नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, एक नई जानकारी में। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक खास खबर लेकर आया हूं। जिस प्रकार से आप थंबनेल को देख रहे हैं, आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस चीज़ की बात करने वाला हूं। मध्य प्रदेश में ट्रांसफ़र अनुदान योजना का प्रोसेस चल रहा है। मध्य प्रदेश ट्रांसफ़र अनुदान योजना दस्तावेज क्या होने वाले हैं, इसके बाद में सत्र जो है तेईस चौबीस का ही रहेगा दोस्तों, अभी चालू हुआ है। आवेदन किस प्रकार से करेंगे, ऑनलाइन ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि आपका जो आवेदन है वो ऑन ऑफलाइन हो जाए, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप ही आपको पूरी जानकारी दूंगा और पचास प्रतिशत का आपको अनुदान की राशि भी दी जाएगी गवर्नमेंट के तरफ से। तो दोस्तों Transformer लगाने से लेकर के उसमें आपको अगर एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना है, सारी प्रोसेस रहेगी। बस वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर जाए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखेंगे ये आपकी वेबसाइट रहेगी D S P dot M P C Z dot in. ये वेबसाइट मैं आपको Description में भी दे दूंगा। अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड दिखने लगेगा। यहाँ पर देखेंगे एप्लीकेंट नंबर, मतलब मोबाइल नंबर, आईडी, पासवर्ड अगर आपका आपके पास पहले से है तो लॉगिन करना रहेगा, अदरवाइज़ आपको साइन अप वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना रहेगा। अब यहाँ पर साइन अप में आपको क्या-क्या आपको डालना रहेगा। सबसे पहले आवेदक का नाम हो गया, इसके बाद मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी, ये दोनों चीज़ें कंपलसरी रहेगी। इसमें आपका जो एड्रेस है, परमानेंट एड्रेस जो आपका है वो भी आपको कंपलसरी ही रहने वाला है, ठीक है। ये कंप्लीट आपको जानकारी सबमिट करेंगे। एक आपके पास यहाँ पर ओटीपी, जैसे यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर आपका जो रिकॉर्ड है वो सक्सेसफुली इंटर हो चुका है। अब वापस से आपका मोबाइल नंबर और एक पासवर्ड आपके पास मोबाइल पर ही आ जाएगा, ठीक है। जैसे मोबाइल पर पासवर्ड आया आपको लॉगिन करना है, ओटीपी सेंड करेंगे। यहाँ पर देखेंगे ओटीपी आपका जो मोबाइल नंबर जो आपने डाले थे उस पर सेंड हो जाएगा। यहाँ पर आपको ओटीपी यहाँ पर डालना रहेगा। जैसे आप ओटीपी इंटर करते हैं इसे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद देखते हैं दोस्तों कि आपके सामने जो है डैशबोर्ड आपका ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपके सामने देखें, आपने जो आपका नाम दिया था वो नाम आपके सामने डिस्प्ले होने लग जाएगा। अब ये तीन कंडीशन आपके सामने, कंज्यूमर डैशबोर्ड, इसके बाद न्यू एप्लीकेशन और मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना, ठीक है। तो इन तीनों में से आपको यहाँ पर किसके ऊपर क्लिक करना है, न्यू वाले ऑप्शन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे अप्लाई न्यू एप्लीकेशन, नया आवेदन करें, ये वाला ऑप्शन आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं एक डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आपकी पूरी जानकारी जो आपने डाली थी, यानी कि आधार के अकॉर्डिंग आपकी पूरी जानकारी भी आ जाएगी। यहाँ पर साफ-साफ लिखा है नया आवेदन। अब यहाँ पर आपको विशेष ध्यान देना रहेगा। अब यहाँ पर देखते हैं लाइन शिफ्टिंग, इसके बाद लाइन शिफ्टिंग नॉन गवर्नमेंट, ठीक है। इसके बाद न्यू कनेक्शन के लिए है, इसके बाद colony electrician legal, colony electrician illegal. इसके बाद यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन दिख रहा है आपके सामने, ओवन your transformer, यानी कि आप खुद का Transformer लगाना चाहते हैं।
और इसके अलावा कुछ और भी ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें जैसे लोड इन्हांसमेंट, ये जो भी ऑप्शन है इनमें से आपको ऊपर वाला जो ऑप्शन है ऑन Transformer, ठीक है, यहाँ पर ये वाला ऑप्शन लेने के बाद आपको आगे बढ़ जाना है। यहाँ पर लिखेंगे कितने वाट का आपको Transformer चाहिएगा। ये मैं एक आपको सिंपली एक जो जानकारी भर के दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जैसे किलो वाट की बात है, मैं तो आपको जो एक नॉर्मल एक घर का कनेक्शन रहता है उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक है। आपका वो जो फॉर्म भरेंगे आप उसमें कितना आपको लोड लेना रहेगा वो आपको यहाँ पर डालना रहेगा, ठीक है। ये आपको पूरी जानकारी हो चुकी है। अब यहाँ पर देखेंगे कार्यस्थल पर पता और परिवर्तन के लिए अगर आप एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट भी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पर पूरी डिटेल आपको सबमिट करना रहेगा। जैसे कि खसरा हो गया, खतौनी हो गई, ज़मीन की पूरी डिटेल है, ये सब आपको यहाँ पर कम्प्लीटली देना होगा। और इसके साथ साथ आपकी जो खसरा और खतौनी की जो कॉपी है उसे आपको पीडीएफ में ही अपलोड करना रहेगा। दोस्तों पीडीएफ में आप अपलोड करने के लिए कैसे करेंगे, आप सिंपली उसके पोर्टल पर जाएंगे, वहाँ से सीधा प्रिंट दे करके आप पीडीएफ में ही सेव कर लेंगे, ठीक है। ये वाला ऑप्शन जो आपके सामने दिख रहे हैं ये आपके जो क्षेत्र में यानी कि कौन सी जगह आपको डीपी Transformer लगवाना है या परिवर्तन करवाना है, जो भी आप प्रोसेस करवाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लोकेशन देना रहेगा। जो भी आपकी लोकेशन रहेगी वो आपको यहाँ सेलेक्ट करना रहेगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर देखते हैं केंद्र का विवरण में, जैसे मैंने आपको दिखा दिया डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, इसके बाद में जो आपकी जो लोकेशन है वो आपको यहाँ पर दिखाना रहेगा। यानी कि अगर आपका गांव नहीं आ रहा है तो आपका तहसील आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना रहेगा, ठीक है। जैसे तहसील सेलेक्ट कर लिया मैंने यहाँ पर। अब उसके एरिया के अनुसार ही जहाँ जहाँ पर आपका जो Transformer लगने की जगह है। अब इसके बाद में देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आता है कि यहाँ पर आपका जो है 250 वर्ड में कुछ लिखना रहेगा। लिखने का मतलब ये होता है कि आपके जो आप कार्य ले रहे हो, यानी कि आप या Transformer के लिए ले रहे हो या कुछ शिफ्टिंग के लिए, यानी कि Transformer एक जगह से दूसरी जगह आपको शिफ्ट करना, जो भी आपका कार्य है उसके बारे में आपको डिटेल देना रहेगा। अब इसके बाद में देखेंगे यहाँ पर पूरी डिटेल हो चुकी है, मैंने सारी डिटेल आपके सामने दिखा चुका हूँ मैं यहाँ पर। अब इसके बाद में देखेंगे ये एप्लीकेशन नंबर आ चुका है, ठीक है, ये एप्लीकेशन नंबर आ गया और यहाँ पर पूरी जानकारी जो है एज वर्किंग, ये जो अभी प्रोसेसिंग में पेंडिंग में चल रही है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे ये वाले ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखेंगे ये आपके सामने पूरी डिटेल आ चुकी है, जो आपने फॉर्म भरा है उसकी पूरी डिटेल, उसका प्रिंट आउट आपके सामने आ जाएगा। अब इसके बाद में और क्या करना है आपको, ये वाला जो प्रिंट आउट है ये प्रिंट आउट को लेकर के आपके नज़दीकी जो भी आपका बिजली ऑफिस है वहाँ जाकर आपको सिंपली जमा करना रहेगा। और इसके साथ में दोस्तों सारे डॉक्यूमेंट्स को आपको कॉपी भी वहाँ पर लेकर के जाना रहेगा, जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, इसके अलावा समग्र आईडी हो गया, ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के एक फ़ोटो आपको लेकर के जाना है। और जहाँ पर आपका जो बिजली ऑफिस है, यानी कि आपका जो बिजली घर आसपास के जो नज़दीकी आपको बिजली घर लगता है, वहाँ पर आपको एक ये कॉपी आपको जमा करनी रहेगी। जो आपका प्रिंट आउट निकला है वही प्रिंट आउट को आपको आपके बिजली घर में जमा भी करना रहेगा। और वहाँ पर आपके जो अधिकारी है उन अधिकारियों को बोलना भी है कि हमें यहाँ पर आपको आवेदन ये वाले जो है स्वीकृति दिलवानी। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।